Goldies kitchen को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को क्लिक करिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, मैं गोल्डी और आप सभी का Goldieskitchen में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
अक्सर गर्मियों में दूध बहुत जल्दी फट जाता है और आज मेरे साथ कुछ ऐसा ही हुआ है। इस फटे हुए दूध से या तो आप पनीर बनाते हैं या फिर आप इसे चीनी डालकर खा लेते हैं, लेकिन मैंने सोचा कि क्यों ना इस फटे हुए दूध से एक स्पेशल और नए तरीके की मिठाई बनाई जाए और इस रेसिपी को मैं आपके साथ शेयर करूं। ये स्पेशल मिठाई सिर्फ 2 ही इंग्रेडिएंट से तैयार की जाती है और इस मिठाई की खास बात यह है कि इसे बनाने में बिल्कुल भी घी की ज़रूरत नहीं लगती है और समय की भी बचत हो जाती है। बस मिनटों में इस मिठाई को तैयार किया जाता है। इस मिठाई का नाम है पनीर कदम, जो बहुत ही आसानी से आप इसे अपने घर पे बना सकते हैं और फेस्टिवल में तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। तो आइए हम इस रेसिपी की शुरुआत कर लेते हैं और पनीर कदम तैयार कर लेते हैं। यहाँ मैंने फटा हुआ दूध लिया है। कल रात को मैं 1 लीटर दूध गर्म करके फ्रिज में रखना भूल गई थी और मेरी गलती की वजह से दूध फट गया है। तो आइए इस फटे हुए दूध से हम पनीर कदम तैयार कर लेते हैं। इस फटे हुए दूध को सबसे पहले हम छान लेंगे। हमें इसका पनीर अलग निकाल लेना है और पानी को अलग कर देना है। फटे हुए दूध से पनीर को अलग करने के लिए यहाँ हमने एक बोल ले लिया है। इसके ऊपर हमने एक स्टेनर रख दिया है। हम इसके ऊपर एक कॉटन का क्लोथ रख देंगे। आप कोई भी मसलिन क्लोथ भी यूज़ कर सकते हैं। और इसी में हम इस फटे हुए दूध को डालकर अच्छे से छान लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने फटे हुए दूध से पनीर को अलग कर लिया है और उसके पानी को अलग कर लिया है। पनीर यहाँ पर बहुत ही अच्छे से तैयार हो गया है। लगभग 1 लीटर दूध में 150 ग्राम के करीब पनीर निकला है। और ये फटे हुए दूध का जो पानी है, आप इससे करी बना सकते हैं, आप इससे आटा गूंथ सकते हैं। बहुत ही हेल्दी वाटर होता है, इसलिए आप इसे फेंकिए मत। सबसे पहले हम इस पनीर को एकदम सॉफ्ट कर लेंगे और हमें इसे अपने हाथों से अच्छे से मसल लेना है। तो आइए हम इसे मसल लेते हैं। आप देख सकते हैं कि पनीर हमारा कितना सॉफ्ट तैयार हुआ है। हम इसे मसल लेंगे। मसलने के लिए हम पाम का यूज़ करेंगे। तो आइए हम इसे मसल लेते हैं। 5 मिनट पूरे हो चुके हैं और यहाँ आप देख सकते हैं कि हमने पनीर को सॉफ्ट डो की तरह तैयार कर लिया है। इस पनीर को सॉफ्ट करने के लिए लगभग 5 मिनट लगे हैं। अगर आप इसे अपने हाथों से मसलना नहीं चाहते हैं तो आप इसे मिक्सर जार में डालकर लगभग 3 से 4 राउंड घुमा लीजिए। पनीर एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। तो आइए अब हम नेक्स्ट स्टेप पे बढ़ जाते हैं। यहाँ मैंने एक पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है। हमने नॉनस्टिक पैन का यूज़ किया है और पैन अच्छा खासा गर्म हो गया है। तो अब इसमें हम मसले हुए पनीर को डाल देंगे।
और अब हम इस मसले हुए पनीर को स्लो फ्लेम पे अच्छे से गर्म कर लेंगे लगभग 30 सेकेंड के लिए। आप देख सकते हैं कि पनीर हमारा कितना सॉफ्ट है, हमने इसे बहुत ही अच्छे से मसला है। और अब बारी है इसमें half cup condense milk add करने की। यहाँ मैंने होममेड कंडेंस मिल्क लिया है। अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे आप देख सकते हैं, या फिर आप मेरे वीडियो के एंड में इसे चेक कर सकते हैं कि 2 मिनट में कंडेंस मिल्क कैसे बनाया जाए, इसकी रेसिपी मैंने अपलोड कर दी है। अगर आप कंडेंस मिल्क स्किप करना चाहते हैं तो इसके रिप्लेसमेंट में आप आधा कप दूध और आधा कप पिसी चीनी ऐड कर सकते हैं। और अब हम इन दोनों इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करेंगे। इस स्टेज पे हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और कंटिन्यू स्टर करते हुए इसे हमें पकाना है। हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि ये एक सॉफ्ट डो की तरह तैयार नहीं हो जाता है। आप देख सकते हैं कि पनीर कदम का मिक्सचर हल्का हल्का गाढ़ा हो रहा है। अगर इसे कंटिन्यू स्टर किया जाए तो एकदम सॉफ्ट डो की तरह ये तैयार हो जाएगा। लेकिन हम इसमें कुछ ऑप्शनल इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे ताकि पनीर कदम दिखने में बहुत ही अच्छा लगे। हम इसमें केसर वाला दूध ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने 2 टेबलस्पून गर्म दूध ले लिया था और उसमें लगभग 8 से 10 हमने केसर के लच्छे डालकर भिगोकर रख दिए थे और इसका कलर चेंज हो गया है। हम इस केसर वाले दूध को भी इसमें डाल देंगे। साथ ही साथ हम इसमें डेसिकेटेड कोकोनट ऐड कर देंगे 2 टेबलस्पून के करीब। ये दोनों ही इंग्रेडिएंट्स ऑप्शनल है, इसे डालना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। और अब हम इसमें फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर ऐड करेंगे, ये भी ऑप्शनल है। तो हम इसमें 1/4 टेबलस्पून इलायची पाउडर ऐड कर देते हैं। और अब हम इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करेंगे। हम इसे मिक्स करते हुए अगेन कंटिन्यू स्टर करेंगे ताकि सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिल जाए और इसका एक सॉफ्ट डो बन जाए। हम इसे तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि इसका एक सॉफ्ट डो तैयार नहीं हो जाता है। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे, ज़्यादा हाई फ्लेम पे हम इसे नहीं पकाएंगे वरना ये जल सकता है। आप देख सकते हैं कि पनीर कदम का मिक्सचर डो में बदलना शुरू हो गया है। हम इसे लगभग 1 मिनट के लिए और पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे। 6 से 7 मिनट पूरे हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि पनीर का मिक्सचर एकदम अच्छा सॉफ्ट डो में बदल गया है। इस स्टेज पे हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। पनीर कदम के मिक्सचर को हमने एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है और अब बारी इसे ठंडा करने की। हम इसे 10 मिनट के बाद चेक करेंगे। 10 मिनट पूरे हो चुके हैं और डो अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अब बारी इसे लड्डू तैयार करने की। हम सबसे पहले अपने हथेली पे थोड़ा सा घी लगा लेंगे और इसे अच्छे चिकना कर लेंगे ताकि लड्डू बनाने में आसानी हो। और अब हम इस डो में से छोटा सा पोर्शन उठाएंगे इस तरीके से और इससे गोल गोल लड्डू तैयार कर लेंगे। हम इससे इक्वल साइज के लड्डू तैयार कर लेंगे। आप अपने चॉइस के हिसाब से बड़े या छोटे लड्डू तैयार कर सकते हैं। लड्डू तैयार करने के लिए हमें दोनों हथेलियों की ज़रूरत पड़ेगी। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा एक लड्डू तैयार हो चुका है। मैं इसे एकदम पास से दिखाती हूँ। ये देखिए, हमारा एक पनीर कदम तैयार हो चुका है। और अब हम इसके ऊपर छोटा सा पिस्ता लगा देंगे ताकि दिखने में यह और सुंदर लगे और इसे एक छोटे से पेपर की कटोरी पे रख देंगे। और ये लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारा एक पनीर कदम। बहुत ही बढ़िया दिख रहा है। इसी तरीके से हम एक एक करके सारे पनीर कदम को तैयार कर लेंगे।
तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारे नए तरीके की मिठाई। हमने इसे थोड़ा सा और गार्निश कर दिया है केसर के साथ और आप देख सकते हैं कि ये मिठाई दिखने में कितनी टेस्टी है। जितनी दिखने में टेस्टी है, खाने में भी उतनी ही टेस्टी लगेगी। बहुत ही अच्छे से हमने इसे तैयार कर लिया है बहुत ही आसानी से और सबसे खास बात है कि बहुत ही कम समय लगे हैं इसे तैयार करने में। इस नए तरीके की मिठाई को खाने के बाद कोई यकीन ही नहीं करेगा कि इसे पनीर से तैयार किया गया है। इस मिठाई को आप एक बार खाएंगे तो यकीनन आप सारी मिठाइयों को भूल जाएंगे और सिर्फ इसे ही अपने घर पे बार बार बनाएंगे। आप इस मिठाई को किसी भी फेस्टिवल पे बना सकते हैं, कोई भी तीज त्यौहार पे आप बना सकते हैं और इस आने वाले रक्षाबंधन पे आप ज़रूर ट्राई करिए और अपने एक्सपीरियंस कमेंट में हमसे ज़रूर शेयर करिए। अगर आप इसी तरीके से क्विक और इनोवेटिव रेसिपी देखना चाहते हैं तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए मेरे वीडियो के नीचे एक रेड कलर का बटन है, उसे क्लिक करके मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए। बगल में एक छोटी सी घंटी नजर आएगी, उसे भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियोस अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे।
मुझे उम्मीद है कि आज की मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी, तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, वीडियोस को लाइक करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करेंगे और अपने एक्सपीरियंस कमेंट में हमसे ज़रूर शेयर करें। तब तक के लिए खाते रहिए और देखते रहिए Goldies kitchen. Thank you friends, bye bye.
Goldies kitchen को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को क्लिक करिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।